दोस्तो crime और thriller के ओपर series हमें बहुत ही ज़्यादा पसंद है लेकिन fantasy के साथ अगर आपको crime और thriller नज़र आए तो वो series कुछ ज़्यादा ही हमें पसंद आती है जी हाँ दोस्तो आज हम जिस series के बारे में बात करने जा रहे हैं ये आपको एक अलग ही era में ले जाएगी यानि क 1536 में आपको रिलीज जाएगी और वहाँ पर एक राज़े में एक crime को अंजायम दे जाता है और उस crime को किस तरह solve की जाती है ये सारी चीजे इस series में दिखाने के कोशिश की जाएगी जी हाँ दोस्तो मैं बात करने जा रहा हूँ सार्ग लेक वेब series के बारे में जिसे finally release कर 44-50 मिनट की है यानि कि ये series थोड़ी बहुत लेंथी जरूर है तो दोस्तो चलिए जानते हैं थोड़ा बहुत इस series की story के बारे में कहाने के शुरुआत होती है Thomas से जो कि सार्डलेक नाम के एक detective को एक छोटे शे टाउन में भेजता है जहाँ पर एक commissioner की मौत हो जाती है या बहुत ही जादा slow है यानि कि series के 4 episodes भले ही release किये गए हैं लेकिन ये चारो ही episodes आपको बहुत ही जादा slow लगने वाले होगे at least इसके 3 episodes तो आपको सच में बहुत ही जादा slow लगेंगे series के presentation mind blowing है लेकिन series बहुत ही जादा slow तरीके से आपका सामने present की गई है इसकी episode 1, 2, 3 episode 4 में reveal कर दी जाती है यानि कि ये पूरी के पूरी series 40 episodes में खतम हो जाती है और एक बात दोस्तों ये series उनके लिए बिलकुल भी नहीं बनी है जो कि series में बहुत ज़्यादा action या फिर बहुत ज़्यादा thrill पसंद करते हैं और थोड़ी fast series देखना पसंद करते हैं क्योंकि series ब अब बात करते हैं इस series की rating के बारे मैं तो दोस्तों अगर मैं इस series को rating दूँ तो मैं ऐसे rating वनगा 5 में 3.1 start की wrap कि series की presentation लग भग ठिक ठाक है इतने भी best नहीं है इस series की presentation तो दोस्तों अगर आप सोच रहें कि series को हों देखे हैं या ना देखें तो दोस्तों जैसे कि मैंने कहा कि ये सिरीज सब के लिए नहीं बनी है बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि स्लो सिरीज देखना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं और ये सिरीज उनके लिए बिल्कुल भी नहीं बनी है तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज का ये रिवियू आपको पसंदाया होगा तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ